सबी को जैन दोस्तों आप सबी का हार्दिक सोगत है भारत इस इंडिया पर आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छ होंगे तो आज हम आपके लिए एक इंट्रोस्टिंग एक लेटेस्ट और बहुत ही इंफोर्मेटिव वीडियो लेकराएं जिसमें आप बहुत को जानने को मिलेगा तो इसे अन तक देखें और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए से इंपोर्टेंट इंट्रोस्टिंग और लेटेस्ट वीडियो लाते रहें जैहिंद जैभारत साथ हैं जी समीट जैन साब आज यलो यलो डैटी फेलो हम लोग बनके आए हैं हमारा एक साथी गायव हम उसे सुभा से फोन कर रहे हूं मर तो नहीं किया मैं रोहित की बात कर रहे हूं उन्सने कहा थे वह जोइन करेगा पंजाब पहले तक था अब बता नहीं किदर गया है लेकिन दा सबसे पहले थाएंक यू सो मज़ कि आपने जोइन गया किया ही हुआ है उसको बिलकुल ऐसा ही मुझे भी लगता है क्योंकि अभी दस-फंदा मिनिट पहले तक मेरी बात हुई थी तब तक तो ठीक था अब अगर पंगे से लटक गया हो तो मैं कुछ कहा नहीं सकती क्योंकि उससे खुद भी हो सकता है कर मुझे उसने फोन भी किया था कि मुझे नूडल सही है मैं किसके लिए क्या था पंक्य से लटक तो हो सकता है नूडल से याद आया है अज मैं नूडल बना रही हूं तो वह खेर मैं शो के बाद काऊंगी लेकिन होपफुली आज आज यह बीच में जॉइन कर ले क्योंकि म सबसे देखें के लिए तो इसलिए लेट हो गया अब जब शो देखेंगा तो उसके बाद हमारा क्या हाल करेगा हम दोनों का वह आप समझ सकते हैं लेकिन हम सबसे पेहले बात करेंगे इलेक्शिंस की कैसे देख रहे हैं अप यंडियान को पेज वन्यूट हूआ है और उस में आपका क्या ख्याल है कि किस तरफ जाता वर नजर आ रहा है आर्जो जी आपकी मेरी सिचुएशन बिल्कुल सेम है आप भी भारत से बाहर बैठी हैं मैं भी भारत से बाहर ही बैठा हूँ और बाहर से जो चीजे हैं बड़ी क्लियरली दिखती है इगल्स आई की तरह और चाइना के अंदर इतनी खलबली है भारत की इलेक्शन को लेकर मैं बता नहीं सकता और मैं पाकिसान के दर भी देख रहा हूँ कि इतनी तरह डिसकुशन भारत में नहीं हो रही जितनी पाकिसान में भारत की इलेक्शन के बारे में हो रही है वही आपके वहाँ पर पाकिसान की इलेक्शन के बारे में कोई भी बात्चित नहीं हो रही थी क्योंकि आपको पह कि हिंदों से सारी चीज़े छीन कर हम मुस्लमानों को दे देंगे पता नहीं क्या प्राब्लम है इसको हिंदों से और क्या प्यार है मुस्लमानों से मुझे आज तक समझ नहीं आया इतनी बेवकुफी हैं तो आपके हुकमरान नहीं करते वहाँ पर बैठ कर जितने हमारे यहाँ पर इसलिए उसको नाम इंटरनेशनल पपू का नाम दिया गया है अब हो क्या रहा है अगर तो हम सोशल मीडिया को देखते हैं भारत के अंदर हो चाइना में अंदर हो या पाकिस्तान में हो वहाँ पर ऐसे लगता है जैसे बीजेपी हाड रही है ऐसा परसेप्शन करेट करने की कोशिश की जा रही है एक इंफुलेंस करने की कोशिश की जा रही है लोगों के उपर लेकिन जो ग्राउंड रियालेटी अब मुझे भी बहुत देर होगी है जनरलिस्स के साथ बात करते हैं, ग्राउंड की उपर हमारी टीम्स फैली हुई है, जो वहां पर मुझे इंफॉमेशन आ रही है, कि बीजेपी की जो सिचुएशन है, वो बहुत ज़़ा स्ट्रॉंग है, वहां पर बीजेपी जीत रही है, मोदी जी के लिए प्यार है लोगो है जाधा तो इसको कोई समझ नहीं सकता, वो घुस के मारते भी है, तो यह जो गैरंटी है मोदी जी की, जो मैं कहता हूँ, करके दिखाऊंगा, वो बहुत आपके लिए तो अलजर महमूद हो, और हो कवो के तरह ही है, हमने मार दिये तो मार दिये, क्या हो गया, मोदी की ग इसका असर निचे तक है अब ये हालत हो गई है कि opposition भी बढ़ चड़कर promises करती है कि हम यह कर देंगे वो कर देंगे लेकिन guarantee किसकी है पपू की guarantee वो कहते है पपू की guarantee मतलब कि zero इसके उपर कोई भी विश्वास नहीं करेगा तो यह एक फरक है ठेखते हैं 4 जून को पता लगे कि इद बनेगी या डिवाली विकाज सरकर इद और दोनों होना चाहिए बाहराल दोनों कम्यूंटी जाहें बलके जितनी कम्यूंटी बहरत में रहती है वो मिलजूल कर रहें वही अच्छा है लेकिन बात यह कि सिर्फ हम यह बात नहीं कर रहें कि कहां पर घुशके जॉब्स मिलें घर हो एजुकेशन हो हेल्थ सेक्टर में हो और जॉब्स और इस चीज़ में आपके ख्याल से किस तरह से बीजेपी जो है वो आगे बढ़ेगी क्यूंकि बहुत बार यह भी कहा गया कि काफी लोग जो है वो अभी तक जॉब के इंतजार में है कर इतनी पॉपॉलेशन को और सबसे यंग पॉपॉलेशन है यह भी आपको मालूम है दुनिया में है अब इतनी पॉपॉलेशन जो बढ़ती जा रही है गॉवर्मेंट का काम बिजनस करने का नहीं है यह मोधी जी बार-बार बोलते हैं गॉवर्मेंट बिजनस इस नाट टू बी business हमारा काम है legislation को create करना opportunities को create करना क्या government वो opportunities create कर रही है answer is yes दुनिया भर की जो companies हैं भारत में आ रही हैं आपके तो वहां पे बड़े shows आपने भी की हैं कभी iPhone सुन लेते हैं मुझे तो कई बार आपसे बता लगता है कि भारत में कौन कोंसी companies अब project लगाने वाली हैं हमें भी इतना पता नहीं होता जितनी नज़र आपकी होती है और कितनी jobs उसमें create होने वाली है वो भी मुझे पाकिस्तान के channel से पता लगता है भारत के जो channel वाले हैं इतने निकम्मे हैं कोई बात ही नहीं करता कि जैसे कि भारत में को तरक्की नहीं हो रही हो जैसे अब आपने बोला कि apple है आपी का show था एक जिसमें आपने बोला कि पांच लाग तो jobs grade होने वाली है भारत में सिर्फ apple apple ने बोला है ऐसे ही samsung ने पूरा अपना operations चाइना से बंद करके भारत में लेकर आ गए हैं अभी जितने electronic companies हैं सबने manufacturing भारत में शुरू कर दी है ना कि शुरू करेंगे शुरू कर दी है टेसला वाला ओलरी यहां पर धक्के खा रहा है आने की बात करता है कि मुझे यहां पर factory लगानी है भारत में रीजन क्या है चाइना में उसने factory लगाई कि मैं वहां से बैट कर मैं चाइना को भी supply करूँगा भारत में भी supply करूँगा चाइना निकालनी शुरू कर दी चाइना ने आधे प्राइस पर एसला की गाडिया बिकी नहीं रही है तो यह उपर्चुनिटी जो भारत में क्रेट हो रही है because of situation because of policies यह इसका फरक पढ़ रहा है और अगले टर्म में वाके में फरक पढ़ेगा रोई जी बहुत अच्छा लगा कि आप आगे हैं मैं तो ढूंड रहा था कि श्याद आपके गले पे कुछ नूडल नूडल भंदे होंगे आप नूडल से लटकनी की कोशिश कर रहे होंगे लेकिन वो चाइनीज नूडल थे बच गए आप तो अच्छा हो गया ऐसा ही है क्यूंकि ना फोन उठा रहे थे ना जवाब दे रहे थे मुझे लगा पदनी कहां चले गया है सीमा एदर से मिलने ना चले गया हो जो इनके गर के पास रहती हैं वहां कर दो यह अजू पूछने गए थे कि तो पाकिस्टा जाकर आई थी कैसी रही हाँ पेट कर ले थे मैं जर्णा मुझे एक प्रोग्राम का मा भी चाहूंगा और साथ में थोड़ा बाद आगे-पीछे हो जाता है तो फाइन बिलकुल और हम यही बात कर रहे थे आपको भी उसमें यकीन है आप से भी पूछेंगे के डिफरेंट कंपनी जो आ रही है भारत में इंटर जीत गए तो आपके ख्याल से क्या नया लेकर आएंगे इस क्वेस्चन में तो इन्हेरेंटी एक बात है कि बीजेपी जीत रही है और उदर मैं अभी एगरी नहीं करूं अदेको सोमिच जैन साब जो है आज कल जो ट्विटर पर पोस्ट डाल रहे है ऐसा लगता है कि पाटरन देख रहा है उससे आगे बाद में पता चले को कौन जीतेगा लेकिन अभी हम नहीं बोल से कि दूसरी चीज आगे आने वाले टाइम में इंडिया के सामने एक बहुत बड़ा चैलेंज है सेमिकंडॉक्टर का जो कि प्राइमिस्टर मोदी ही दे रहे है और आगे ह चुरू किया था तो रगुराम राजन ने बोला था कि यह एक इंडिया नहीं होना चाहिए यह में फॉर इंडिया होना चाहिए हमारे इंडिया ने बहुत अच्छा काम किया है हम लोग सब कुछ एक्सपोर्ट कर रहे हैं सब कुछ एक्सपोर्ट का मतलब हम अभी प्रमोस पाइज दिल भी नहीं है अगर बात करें तो में इंडिया आईफोन आप इंडिया के लिए नहीं बन रहे हैं और क्या-क्या export करए हम Software सबसे बड़ा एक्सपोर्ट है इंडिया का साथ में हमारा export है what silicon chips भूब है seb beings wordt हमारा एक्सपोर्ट है लिए बिल्कुल सब producer ने सब कुछ यह सब कुछ जोिंद नहीं को ले कर लेकिन खाये से अपने अंतक देखा होगा और इन तीनों का डिसक्रशन आपको काफी पसंद आया होगा और इसमें आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा जैसे कि आपने देखा अचाए आर्जू कासबी जी हो तो मैं जैन साब हो और रोई शर्मा जी हो तीनों ने बात की भारत में हो रह लाते रहें तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी जबरदस्त और मज़ेदार वीडियो में तब तक अपना ध्यान रखिए जै हिंद जै भारत